As you know, ठीक है, कि कंज्यूमर जो होता है वो रैशनल होता है। अब रैशनल कंज्यूमर का क्या मीनिंग होता है? ऐसा कंज्यूमर जो अपनी लिमिटेड इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन डिराइव करे, ठीक है। तो वो कंज्यूमर जो रैशनल है उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन चाहिए और उसके लिए हमें कुछ प्रिंसिपल्स फॉलो करने पड़ते हैं, जिसमें से पहला है cardinal utility analysis. People consume different goods and services in order to maximize the satisfaction level. However, to do this, it is necessary to determine quantum of satisfaction obtained from a particular commodity. अब मैं बात करता हूं, मैं आपको बोलता हूं कि चलो आपको मेरे से पढ़ के कितना मजा आया, ठीक है, वो आप जीरो से टेन में एक नंबर दो मुझे, ठीक है। आप मुझे बोलते हो कि सर अच्छा लगा, दूसरा वाला बोलता है मुझे भी अच्छा लगा, और तीसरा वाला बोलता है हाँ मुझे भी अच्छा लगा। मुझे समझ में नहीं आएगा कि आपको एक्चुअली में कितना अच्छा लगा। That's very simple. तो मैं क्या करूंगा, आपको बोलूंगा you rate me from zero to ten. तो कोई एक जन बोलेगा सर सेवन, कोई एक बोलेगा एट, कोई एक बोलेगा नाइन, कोई बोलेगा थ्री, कोई बोलेगा ten, depends on individual to individual. But आप अगर मुझे एक नंबर दोगे तो मुझे क्लियर आइडिया आएगा कि एक्चुअली में आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। आप बोलोगे अच्छा हाँ ठीक था बढ़िया था, तो उससे मुझे समझ में नहीं आएगा। बट एक क्वांटम चाहिए, एक नंबर चाहिए। तो हमें ये पता है कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, so that consumer maximum satisfaction पे पहुंच सके। और मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन को कैलकुलेट करने के लिए हमें एक क्वांटम चाहिए। क्वांटम किस चीज का? सेटिस्फैक्शन का। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, we are going to calculate the quantum, यानी सेटिस्फैक्शन के हम एक यूनिट देने वाले हैं। लेंथ को हम एक यूनिट देते हैं, मीटर है, सेंटीमीटर है, फीट है, ठीक है। हम हाइट को भी देते हैं, इंच है, फीट है, सेंटीमीटर है। हम अलग अलग तरीके से मेजर करते हैं चीजों को, यूनिट ऑफ मेजरमेंट होता है हर चीज का। तो हम सेटिस्फैक्शन को भी एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट देने वाले हैं। Under the cardinal utility approach, the concept of utility is used to attain consumer equilibrium. अब utility क्या होता है वो देखते हैं। Utility का मीनिंग होता है the want satisfying power of a commodity. The want satisfying power of a commodity. Let's say कि मुझे बहुत भूख लग रही है, I am starving, ठीक है, मुझे बहुत भूख लग रही है और मुझे पिज्जा बहुत पसंद है, तो पिज्जा का जो वांट सेटिस्फाइंग पावर होगा उस टाइम पे वो बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। मुझे let's say कि रोटी और सब्जी नहीं खाने का मन है, तो रोटी और सब्जी से मेरी भूख तो मिटेगी, बट उसकी जो वांट सेटिस्फाइंग पावर होगी ना वो बहुत कम होगी। याद करो कोई ना कोई दिन आपके लाइफ में ऐसा आया होगा जो आपको बहुत भूख लग रही है, आप घर गए और आपकी मम्मी ने आपका फेवरेट खाना बना के रखा हुआ था, याद आया? सेटिस्फैक्शन याद आई कि उस दिन आपको कितनी सेटिस्फैक्शन मिली थी वो एक मील खा के?
That is utility. Utility का क्या मतलब होता है? The want satisfying power of a commodity. जैसा मैंने आपको बोला मुझे बहुत भूख लग रही है और मुझे पिज्जा बहुत पसंद है, तो पिज्जा की जो वांट सेटिस्फाइंग पावर होगी, पिज्जा की जो utility होगी वो बहुत हाई होगी as compare to the utility of roti sabzi. ठीक है, utility differs from person to person, place to place and time to time. हो सकता है आपको पिज्जा बिल्कुल नहीं पसंद हो, तो आपके लिए पिज्जा की utility बहुत कम होगी। तो utility यानी जो सेटिस्फैक्शन पावर होता है, it depends from person to person, place to place and time to time. Let's say कि मैं बात करता हूं कि मेरे पापा को चाय बहुत पसंद है, my father loves tea and I don't like tea that much, चलता है, बहुत ज्यादा नहीं पसंद। तो पर्सन टू पर्सन चाय की जो utility है वो डिपेंड करती है। Let's talk about place to place. ठीक है, पापा को let's say कि अगर मैं शिमला लेके जाता हूँ जहाँ पे बहुत ठंडी है और वहां पे अगर मैं उनको एक गर्मा गर्म चाय का कप देता हूँ, उनकी utility बहुत ज्यादा पहुंचेगी वहां पे। वहीं पे let's say कि मैं मुंबई में उनको लेके जाता हूँ, 50 डिग्रीज के नीचे मैं उनको खड़ा करता हूँ और मैं उनको गरम गरम चाय देता हूँ पीने के लिए, शायद उनको उस टाइम पे उतना मजा नहीं आएगा। तो utility also depends from place to place and also time to time. वो ऑफिस से थक के घर आए और उनको एक चाय का कप मिल जाए तो शायद उनकी utility बहुत ज़्यादा होगी। बट मैं रात को 3 बजे उठा के उनको चाय देता हूँ कि लो पापा चाय पी लो, I don't think उनको कोई भी सेटिस्फैक्शन मिलेगा। तो सेटिस्फैक्शन यानी utility depends from person to person, time to time and place to place. In other words of Professor Hobson, utility is the ability of a good to satisfy a want. Utility का मतलब क्या है? ऊपर भी हमने पढ़ा, want satisfying power of a commodity. तो utility का मतलब क्या हुआ? It basically is the ability of a good to satisfy a want. Simple है। चलो आगे बढ़ते हैं। How to measure utility. अब ये तो ठीक है, अब आपने बोला कि सर हमें utility को मेजर करना है, कैसे? The question still remains the same, कैसे? कोई थर्मोमीटर तो आता नहीं है जिससे हमको सेटिस्फैक्शन मेजर हो, दैट्स इम्पॉसिबल। तो how to measure utility? Economist assume that utility can be measured in cardinal numeric terms. अब कार्डिनल का मतलब क्या होता है? न्यूमेरिक। तो इकोनॉमिस्ट जितने भी हैं उन्होंने क्या अज्यूम किया कि हम Cardinal Utility Approach के अंडर में utility को मेजर कर सकते हैं। कैसे? By using cardinal measure of utility, it is possible to numerically estimate utility which a person derives from consumption of a good and services. इन्होंने ऐसा बोला कि Cardinal Utility के अंदर हम एक यूनिट तय कर देते हैं जिसमें हम एस्टिमेट लगा पाएंगे कि कोई भी कंज्यूमर को कितनी सेटिस्फैक्शन मिली है after consuming any good और services. The economist derived an imaginary measure known as util. तो उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला हम सेंटीमीटर में नहीं, हम किलोमीटर में नहीं, हम मीटर में नहीं उसको मेजर करेंगे, हम किस में मेजर करेंगे? यूटिल्स में।
Let's say कि मुझे बहुत भूख लग रही थी, ठीक है, और मैं घर गया और मम्मी ने मेरे को एक पिज्जा का स्लाइस दे दिया। मम्मी ने बोलता आज डोमिनोज मंगाया था तो ये ले, ये तेरे लिए सेव करके रखा था। तो मैंने वो पिज्जा का स्लाइस खाया एंड I achieved 10 utils. तो यूटिल्स मतलब क्या हो गए? The unit of measurement. किस चीज का? utility का। मुझे मिले 10 यूटिल्स, ठीक है। तो वो 10 यूटिल्स मतलब 0 से 10 में अगर मैं काउंट करूं तो 10 यूटिल्स बहुत ज्यादा हो गया। तो यूटिल्स मतलब क्या होता था? Unit of measurement of what? Utility, ठीक है। Utils are imaginary and psychological units which are used to measure satisfaction obtained from consumption of certain quantity of goods or a commodity. तो बेसिकली यूटिल का क्या मतलब है? ये एक इमेजिनरी फिगर है, ये एक इमेजिनरी मेजर है जो क्या मेजर करता है? The satisfaction derived from consumption of any commodity. समझ में आया? सिंपल है। अब एक और चीज है, that is कुछ इकोनॉमिस्ट ने ऐसा कहा था कि money should be the unit of measurement. वो ऐसा बोल रहे थे कि अगर आपकी इनकम ज्यादा है तो शायद आपके लिए utility बहुत ज्यादा मैटर नहीं करेगी। बट इमेजिन करो एक ऐसा पर्सन जो गरीब है, जिसके पास में पिज्जा खाने के पैसे नहीं है, तो उसके लिए utility कुछ और होगी। तो उन्होंने ऐसा बोला था कि utils can not be taken as standard unit for measurement as it will vary from individual to individual. Hence several economists including Marshall suggested the measurement of utility in monetary terms. उन्होंने ऐसा कहा था कि utility को मॉनेटरी टर्म्स में इमेजिन या फिर कैलकुलेट करना शुरू करना चाहिए। It means utility can be measured in terms of money or price which the consumer is willing to pay. मेरे लिए एक पिज्जा की utility let's say 300 rupees भी है, I am ready to pay 300, 400, 500, 800 rupees also. But let's say my dad, he is not ready to pay 800 rupees for a pizza. वो बोलेंगे मेरे लिए जीरा राइस और दाल फ्राई मंगाओ, that's my best, ठीक है, that's, uh, where I get my maximum satisfaction. तो he is not willing to pay 800 rupees for a pizza, but I am willing to pay 800 rupees for a pizza. Simple. So in the above example, अगर इस टॉपिक को अगर हमें समझना है तो एक एग्जांपल लेते हैं। Suppose one util is assumed to be equal to rupee 1. Let's say कि एक रुपए is equal to 1 util. Util मतलब क्या था? The unit of measurement. Let's say 1 rupee is equal to 1 util. Now a packet of biscuit will yield utility worth rupees 20. अगर एक बिस्किट की हम बात करते हैं जो 20 रुपीज का था, तो उसकी utility कितनी हो गई? 20 यूटिल्स की, ठीक है। And chocolate will give utility of rupees 10. Chocolate कितनी utility देगा? रुपीज 10 की चॉकलेट थी तो उसकी utility कितनी हो गई? 10 यूटिल्स। क्यों? 1 rupees equal to 1 util. तो अगर बिस्किट 20 रुपीज का है तो उसकी utility कितनी हो गई? 20 यूटिल्स। और अगर चॉकलेट 10 रुपीज का है तो उसकी utility कितनी हो गई? 10 यूटिल्स।
Okay, this utility of rupees twenty from the biscuits और rupees ten from the chocolate is termed as value of utility in terms of money. तो बहुत सारे इकोनॉमिस्ट इंक्लूडिंग मार्शल ने ऐसा कहा था कि हमको utility मेजर करनी चाहिए in the terms of money. तो यहाँ पे बिस्किट की utility क्या हो गई, रुपीज ट्वेंटी की, और वहीं पे चॉकलेट की utility क्या हो गई, rupees ten, that is ten utils की। ठीक है, ये टॉपिक यहाँ तक क्लियर है कि utility क्या होता है और क्यों मनी वाइज हम लोग utility कैलकुलेट करते हैं, क्या होते हैं यूटिल्स। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जहां पे हम utility को और थोड़ा इन डेप्थ में पढ़ेंगे और हम जानेंगे टोटल utility और मार्जिनल utility के बारे में।